नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो हमारे देश में जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, जो डिसेबल्ड पर्सन है, उनके लिए आरक्षण में बढ़ोतरी की गई है। एक डिपार्टमेंट है, अभी उसके बारे में चर्चा करेंगे। वहां पर आरक्षण या फिर कहें कि, कि जो जॉब है, जॉब के अंदर जो सीटें जो है स्पेशल रखी जाएं, पोस्ट रखी जाएं जो डिसेबल्ड पर्सन है उनके लिए। साथ ही साथ हम चर्चा करेंगे कि rights of person with disability act 2016 ये क्या होता है और हमारे देश में कितने प्रकार के जो डिसेबिलिटीज, डिसेबिलिटीज हैं उनको मान्यता दी गई है और किसको डिसेबल्ड पर्सन कहा जाता है। इन तमाम बातों के आपको जवाब मिलेंगे इस वीडियो के अंदर, तो कंप्लीट देखनी होगी आप लोगों को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिला है, वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो कुछ भी लिखने का नहीं, आराम से सुनने का है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए, CPWD यानी सेंट्रल Public Works Department, यहां पर फुल, यहां पर इसकी डेफिनेशन भी, डेफिनेशन की यानी इसका पूरा नाम भी लिखा हुआ है। तो यहां पर CPWD ने कहा है जो दिव्यांग व्यक्तियों के लिए आरक्षित किए जाने वाले जूनियर इंजीनियर यानी जेई, जेई किसके अंदर, सिविल और इलेक्ट्रिकल में, यहां पर 4% पदों की पहचान करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। और ये 4% पदों की पहचान क्यों की गई है? क्योंकि ये अनिवार्य है, जरूरी है करना। कौन अनिवार्य बनाता है? ये RPwD Act बनाता है, rights of person with disability act 2016। ये अनिवार्य बनाता है कि जो डिसेबल्ड पर्सन है उनके लिए सीटों का आरक्षण, मतलब कि सीटें रिजर्व रखी जाएं उनके लिए। अब बात करते हैं इसके अंदर जो की पॉइंट्स है, प्रमुख बिंदु है उनकी। केंद्रीय लोक निर्माण एजेंसी यानी सेंट्रल कंस्ट्रक्शन एजेंसी, इन्होंने अपने जो रीजनल जो ऑफिस हैं या रीजनल ऑफिस हो गया यानी क्षेत्रीय कार्यालय, उनको 4% पदों और स्थानों की पहचान करने के लिए कहा है जहां पर जो दिव्यांग व्यक्ति यानी जो डिसेबल्ड PwD पर्सन है उनको नियुक्त किया जा सके। और CPWD ने जो अपने जो क्षेत्रीय केंद्रों को भी PwD के लिए उचित आवास यानी अप्रोप्रिएट रीजनेबल एकोमोडेशन बनाने के निर्देश दे दिए, जैसा कि RPwD में अधिनियम में अब उल्लेखित है, जैसा इस एक्ट में कहा गया है। इससे पहले एक विशेष समिति, एक स्पेशल कमेटी बनाई गई थी C T, CPWD के तहत। उनका मानना था कि जो PwD जो है यानी पर्सन विद डिसेबिलिटीज हैं, उनको सर्वप्रथम उस स्थान के लिए अपेक्षित तकनीकी योग्यता या पद के लिए आवश्यकता है, उसके पश्चात उन्हें उस पद के लिए चयन प्रक्रिया में प्रतिस्पर्धा यानी कंपटीशन, कंपटीशन करनी पड़ेगी। वहां पर एक तरीके से जो एग्जाम होता है उस एग्जाम को क्लियर करना पड़ेगा। बाद में समिति ने सी, CPWD के जेई यानी सिविल और इलेक्ट्रिक भर्ती के लिए DEPwD की अधिसूचना का पालन करने की सलाह दी।
अब इसके अलावा दिव्यांगता से संबंधित हमारे संविधान के अंदर क्या-क्या प्रावधान है इसके बारे में बात करते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, एक आता है हमारे देश में डीपीएसपी यानी कि directive principle of state policy. उस directive principle of state policy के आर्टिकल नंबर 41 में यह कहा गया है कि राज्य, ध्यान से सुनना, यहां राज्य यानी किसी राज्य से मतलब नहीं है, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान ऐसा नहीं है, यहां पर राज्य का मतलब है देश, कि देश अपनी आर्थिक क्षमता, देखिए कितना इंपॉर्टेंट यहां लिखा गया है कि आर्थिक क्षमता एवं विकास की सीमा के भीतर कार्य, शिक्षा, बेरोजगारी, वृद्धावस्था, बीमारी और अक्षमता के मामलों में, यानी डिसेबिलिटीज यहां पर आ जाती हैं, के मामलों में सार्वजनिक सहायता के अधिकार को सुरक्षित करने के लिए प्रभावी प्रावधान करेगा। करेगा, कोई मैंडेटरी नहीं है। अपनी आर्थिक क्षमता, देखिए कितना खूबसूरती से शब्दों का यूज किया गया कि भैया अगर उनके पास इतनी आर्थिक फाइनेंशियल सपोर्ट हो जाता है देश के पास तो वो करेगा, वरना अगर नहीं है तो वो नहीं करेगा। तो यहां पर आपको यह भी समझना होगा कि बोला क्या गया है डीपीएसपी के अंदर। साथ ही साथ हमारे संविधान के सातवीं सूची अनुसूची के राज्य सूची में दिव्यांगों और बेरोजगारों की राहत विषय यहां पर दिए गए हैं, उनको यहां पर निर्देशित मतलब कि कुछ एक एरिया प्रोवाइड किया गया है कि इससे रिलेटेड यहां पर कोई स्कीम बनाई जाए, कुछ भी जॉब्स हैं वो इनके अकॉर्डिंग निकाली जाए। दिव्यांग व्यक्तियों के अधिकार अधिनियम, अब बात कर लेते हैं इस एक्ट की परिभाषा। देखिए, दिव्यांगता को एक विकसित और गतिशील अवधारणा के आधार पर परिभाषित किया जा सकता है। हम ये क्राइटेरिया फिक्स नहीं कर सकते कि इसी को बस हम बोलेंगे डिसेबिलिटी, बाद में कोई और अगर आती है तो उसको नहीं बोलेंगे, ऐसा नहीं है। ये एक डायनेमिक कॉन्सेप्ट है, धीरे धीरे इवॉल्व हो रहा है। इसके अंदर आने वाले टाइम में कुछ और चीजें इंक्लूड करनी पड़ जाएंगी तो वो ऐड भी की जाएंगी यहाँ पर। तो एक तरीके से गतिशील अवधारणा इसको कहा गया है, डायनेमिक कॉन्सेप्ट। अच्छा, बेंचमार्क दिव्यांग, दिव्यांगता से तात्पर्य है यानी कि जो डिसाइड किया गया है benchmark disabilities refer to having at least 40% disabilities of any type recognized under the act, यानी मान्यता प्राप्त किसी भी प्रकार की कम से कम चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत दिव्यांगता से है। यानी कि गवर्नमेंट ने कुछ क्राइटेरिया फिक्स कर रखा है, किसी बीमारी को मान्यता दे रखी है कि इस बीमारी के अंदर या इस डिसेबिलिटी के अंदर आने वाले व्यक्ति को डिसेबल्ड पर्सन कहा जाएगा और वो बेनिफिट उठा सकता है जो गवर्नमेंट ने उनके लिए प्रोवाइड कर रखे हैं। यहां पर बात करते हैं टाइप्स की। देखिए, दिव्यांग पर्सन, दिव्यांगों के प्रकार को 7 से बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। पहले 7 प्रकार की डिसेबिलिटीज थी, अब 21 आ जाती है हमारे सामने। और इस अधिनियम में जैसे मानसिक बीमारी आ जाती है, ऑटिज्म, स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर आ जाए, cerebral palsy, muscular dystrophy, क्रोनिक न्यूरोलॉजिकल बीमारियां आ जाती हैं, लैंग्वेज डिसेबिलिटीज आ जाती हैं, थैलेसीमिया आ जाती है, हीमोफीलिया आ जाती है, सिकल सेल रोग आ जाता है, बहरा, अंधापन, एसिड अटैक जो पीड़ित हैं वो भी इसके अंदर आते हैं। एक पार्किंसंस रोग भी आता है, उसके तहत आने वाले लोगों को भी दिव्यांगता के अंदर शामिल किया गया है। और इसके अलावा सरकार को मतलब निर्देशित दिव्यांगता के किसी भी अन्य श्रेणी को अधिसूचित करने के लिए भी अधिकृत किया गया है। मतलब आने वाले टाइम में अगर गवर्नमेंट किसी और को ऐड करना चाहे, किसी डिसेबिलिटी को ऐड करना चाहे, फॉर एग्जाम्पल 21 से 22 करना चाहे तो वो कर सकते हैं, उनके पास वो पावर है। अब इसके अलावा आरक्षण की बात करते हैं, रिजर्वेशन कितना दिया गया। देखिए, जो दिव्यांगों के लिए जो सरकारी नौकरियों में आरक्षण 3% से बढ़ाकर 4% और उच्च शिक्षा संस्थानों में 3% से बढ़ाकर 5% कर दिया गया है। शिक्षा के अंदर जो बेंचमार्क जो डिसेबिलिटीज हैं, 6 से लेकर 18 वर्ष के आयु के प्रत्येक बच्चे को मुफ्त शिक्षा का अधिकार है। और जो समावेशी शिक्षा प्रदान करने वाले सरकार द्वारा वित्त पोषित, जो यानी गवर्नमेंट उनको पैसा प्रोवाइड करती है या फिर गवर्नमेंट द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है, वहां पर शिक्षण संस्थानों की आवश्यकता होगी। यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी की बात करें, देखिए एक्सेसिबिलिटी भारत अभियान के साथ साथ सार्वजनिक भवनों में निर्धारित समय सीमा में पहुंच सुनिश्चित करने पर जोर दिया गया है। यानी यहाँ पर डिसेबल्ड पर्सन है उनको एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड कराई जाए, वो वहां तक भी पहुंच पाए, इन सब चीजों के ऊपर एक अभियान भी, एक कैंपेन भी चलाया गया है। नियामक संस्था यानी रेगुलेटरी बॉडी, देखिए दिव्यांग व्यक्तियों के लिए मुख्य आयुक्त और राज्य आयुक्त अधिनियम के कार्यान्वयन की निगरानी के लिए नियामक एवं शिकायत निवारक निकायों के रूप में कार्य करेंगे। मतलब कि जो चीफ कमिश्नर है पर्सन विद डिसेबिलिटीज और स्टेट कमिश्नर है, यहाँ पर रेगुलेटरी ये इनकी शिकायत के ऊपर काम करेंगे। विशेष कोष एक अलग से स्पेशल फंड बनाया जाएगा जो दिव्यांग व्यक्ति हैं उनकी वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए। और राष्ट्रीय और राज्य कोष मतलब अलग अलग, एक नेशनल लेवल पर और एक स्टेट लेवल पे हो जाता है। PwD हेतु विभिन्न सरकारी योजनाओं के बारे में बात कर लेते हैं। एक दिशा, एक स्कीम चलाई गई। ये राष्ट्रीय न्यास अधिनियम के अंतर्गत आने वाले दिव्यांग व्यक्तियों की, दिव्यांगों के साथ 10 वर्ष तक के बच्चों के लिए प्रारंभिक हस्तक्षेप और स्कूल तैयार योजना है, स्कूली तैयारी योजना होगी। यहाँ पर एक विकास है, ऑटिज्म, सेरेब्रल पाल्सी, मानसिक मंदता और बहु दिव्यांगता वाले 10 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए डे केयर कार्यक्रम ताकि उन्हें अपने पारस्परिक और व्यावसायिक कौशल में सुधार करने में मदद मिल सके। इसके अलावा एक समर्थ योजना है अनाथों, संकटग्रस्त परिवारों और बीपीएल और एलआईजी, एलआईजी परिवारों के दिव्यांगों लोगों यानी जिनके पास राष्ट्रीय न्यास अधिनियम द्वारा कवर की गई चार दिव्यांगताओं में से कम से कम एक हो, उनके लिए राहत गृह प्रदान करने का कार्यक्रम। एक घरौंदा है। यह योजना ऑटिज्म, सेरेब्रल पाल्सी, मानसिक मंदता और बहु दिव्यांगों व्यक्तियों को जीवन भर आवास और देखभाल सेवाएं प्रदान करती है। एक निरामया है। यह योजना ऑटिज्म, सेरेब्रल पाल्सी और मानसिक मंदता और बहु दिव्यांग व्यक्तियों को किफायती स्वास्थ्य बीमा प्रदान करने के लिए की गई है। इसके अलावा एक सहयोगी योजना है जिसमें दिव्यांग लोगों और उनके परिवारों की कुशल देखभाल करने वालों को, जो मतलब कि जो कोई दिव्यांग व्यक्ति है उसकी देखभाल के लिए कोई व्यक्ति लगाया जाता है, उसको प्रशिक्षित यानी उसको ट्रेनिंग प्रोवाइड कराई जाएगी इस स्कीम के तहत। इसके अलावा प्रेरणा है, जहां पर जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, जो उनके द्वारा डिसेबल्ड पर्सन है, उनके द्वारा कोई प्रोडक्ट बनाया जाता है तो उसको बाहर बेचा जाए, इसके लिए एक यहाँ पर बना उनके लिए मार्केटिंग करना, व्यापक प्रचार प्रसार चैनल बनाने के लिए एक विपणन योजना होगी हमारे सामने। एक संभाव है जिसमें सहायता प्रोवाइड करने के लिए, उपकरण प्रोवाइड करने के लिए, सॉफ्टवेयर, कुछ भी चीजें जो है यहाँ पर लाई जाएंगी उनकी हेल्प के लिए। इसके अलावा बढ़ते कदम है। यह योजना राष्ट्रीय न्याय के पंजीकृत संगठनों यानी कि जिनके पास यह ये scheme supports register organisation of the National Trust to carry out activities for increasing the awareness of the National Trust disabilities. इसके अलावा हमारे सामने हो जाती हैं अन्य महत्वपूर्ण योजनाओं में एक आता है एक्सेसिबिलिटी इंडिया कैंपेन। यहाँ पर इसके अंदर दिव्यांगजनों के लिए सुगम वातावरण का निर्माण। एक आता है सहायक यंत्रों और उपकरणों की खरीद फिटिंग के लिए दिव्यांग व्यक्तियों की सहायता योजना, मतलब कि काफी सारे डिसेबल्ड पर्सन ऐसे होते हैं जिनको कुछ उपकरण की जरूरत होती है तो उनके लिए ये योजना चलाई गई है। दीनदयाल दिव्यांग पुनर्वास योजना आ जाती है, दिव्यांग छात्रों के लिए राष्ट्रीय फेलोशिप आ जाती है, विशिष्ट दिव्यांगता पहचान परियोजना आ जाती है, दिव्यांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस आ जाता है, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम, ये सब ये चीजें आ जाती हैं। अब बात कर लेते हैं CPWD, ये क्या है, यानी central public work department. Central public work department जुलाई 1854 में अस्तित्व में आया था, जब लॉर्ड डलहौजी ने सार्वजनिक कार्यों के उनको निपटाने के लिए, उनको एग्जीक्यूट करने के लिए एक केंद्रीय एजेंसी की स्थापना की तथा अजमेर के अंदर प्रांतीय डिवीजन की इसमें नींव रखी। ये पिछले 164 वर्षों से देश की सेवा पर, सेवा कर रहा है और अब यह एक व्यापक निर्माण प्रबंधन विभाग के रूप में विकसित हो गया है, जो परियोजनाओं की अवधारणा से लेकर उनके कंप्लीशन, उनके अंदर कोई परामर्श देना हो, कोई एडवाइस देना हो, उनके मेंटेनेंस, यहाँ पर सारी चीजों को ये देखभाल की सेवाएं प्रोवाइड करता है, सर्विस देता है। इसकी अध्यक्षता जो है वो डीजी के द्वारा यानी डायरेक्टर जनरल, जो कि भारत सरकार का प्रधान तकनीकी सलाहकार भी है, और क्षेत्रों और उपक्षेत्रों में नेतृत्व क्रम से यानी रिस्पेक्टिवली विशेष महानिदेशक और इसके अलावा एडिशनल महानिदेशक करते हैं, जबकि सभी राज्यों के राजधानियों में कुछ कुछ को छोड़कर वहां पर जो है मुख्य अभियंता यानी चीफ इंजीनियर के द्वारा एक तरीके से हेड किया जाता है उनको।
सीपीडब्ल्यू पूरे भारत में उपस्थित है और यह एक, एक तरीके से उन इलाकों में भी काम करता है जहां पर काम करना मुश्किल हो जाता है और जटिल परियोजनाओं के निर्माण और निर्माण के बाद उनको चरण में रख रखाव करने की क्षमता रखता है। सी, CPWD वर्ष 1982 में एशियाई खेलों और वर्ष 2010 में जो राष्ट्रमंडल खेलों के लिए स्टेडियम के निर्माण एवं अन्य बुनियादी ढांचों की आवश्यकताओं की पूर्ति में भी ये शामिल था। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि पूरा कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर से टेलीग्राम के लिए मैं बता देता हूं, पीडीएफ आपको टेलीग्राम के चैनल पे मिल जाएगी, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो के लिए मतलब जुड़े रहें और शेयर कर सकते हैं चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी। Thank you for watching.